नमस्कार दोस्तों, आज हम ग्रो बैग भरेंगे। एक पौधा है, इसको लगाएँगे आज। ऐसे ग्रो बैग इस तरह से भरेंगे कि जो जब भी हम ग्रो बैग भरते हैं, उसमें जो भी सामग्री डालते हैं, वो ऐसे होना चाहिए कि हमारे जो पौधे हैं वो अच्छा सरवाइव करे और जो फ्रूट या फ्लावर है उसमें अच्छा फ्लावर आए या जो पौधे हैं वो हेल्थी रहे। उसके लिए हमें कुछ इस तरह से ग्रो बैग तैयार करना पड़ता है कि उसमें जो खनिज वगैरह है वो अच्छे पौधे को मिल जाए और जब सारे चीज़ें अच्छा मिलेगा तो पौधे अच्छा विकास होगा, पौधे की स्टेम अच्छा रहेगा, उसकी roots अच्छा रहेगा। और ज़्यादातर जो पौधे ख़राब होती है वो उसके roots ख़राब होने की वजह से, फंगस वगैरह लगने की वजह से, तो उसका ट्रीटमेंट करते हुए हम इस तरह से ग्रो बैग भरेंगे कि लंबे समय के लिए हमारे जो पौधे हैं वो अच्छा सर्वाइव करे और अच्छे से उसको फर्टिलाइज मिले। तो हम ये ग्रो बैग ले लिया है हमने, ये बारह इंच का ग्रो बैग है। चूँकि ये अभी ये जो ये पौधा है ये अभी छोटा है और इसके लिए बारह इंच का गमला अभी ग्रो बैग सही है। और इसके बाद नेक्स्ट टाइम में हम इसको थोड़ा सा जब रिपोर्ट करेंगे तो ग्रो बैग उस समय चेंज कर देंगे या कुछ बड़े गमले में इसको शिफ्ट करेंगे। तो चलिए ये ग्रो बैग बनाने भरने के लिए हम क्या-क्या सामान ले कि ताकि हमारा जो पौधा है या हमारा जो वेजिटेबल लगाएंगे हम या फ्लावर लगाएंगे तो वो अच्छे से चले। तो उसके लिए हम कुछ सामग्री लेंगे। तो उसमें सबसे पहले हमें चाहिए मिट्टी। गार्डन से ले सकते हैं, गार्डन के जो सॉइल है वो ले सकते हैं, या आप अगर अच्छा सॉइल लेना चाहते हैं तो जहाँ पे भी मैदान हो, खुले खेत हो, वहाँ से सॉइल लाएंगे तो वो सॉइल ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है, वो ज़्यादा उपजाऊ होता है। तो ये मेरे पास ये गार्डन सॉइल है, तो इसको मैंने दो तीन दिन तक के सुखा दिया। देखिए जब भी आप यूज़ करते हैं अपने गार्डन सॉइल को या किसी बैग से निकालते हैं या किसी गमले में से निकालते हैं तो उस समय ये कीजिए कि उसको थोड़ा सा धूप में दो तीन दिन तक के सुखाए, और जब भी सुखाए तो इसको बार-बार पलट देते रहिएगा। पलटने से क्या होगा, इसके अंदर कोई भी कीड़े वगैरह होगा तो वो निकल जाएगी, अगर फंगस वगैरह भी होगा तो धूप, तेज़ धूप से वो ख़त्म हो जाएगा। तो पहले हम शुरू में तो हम लेंगे गार्डन सॉइल, या अगर, अगर आपको खेत की मिट्टी मिल जाती है, किसी ग्राउंड की मिट्टी मिल जाती है तो वो सबसे बेहतर होगा। तो ये हमने गार्डन सॉइल लिया। जो भी हम मिक्सर तैयार करते हैं, potting mixer तैयार करते हैं, तो हमें देखना पड़ता है कि हम किसके लिए तैयारी कर रहे हैं। फ्यूचर को देखते हुए हमें ग्रो बैग बनाना पड़ता है कि उसमें जल निकासी, पानी के किस तरह से हो और वो किस तरह से पौधा है जिसके लिए हमें ग्रो बैग बनाना है तो उसके लिए हमें अलग अलग मात्रा में सामान लेना पड़ता है। जो भी हम लेंगे वो अलग अलग लेंगे। चूँकि मैंने ये ये पौधा है, इसको शिफ्ट करूँगा। ये केले का पौधा है, ये चार से पाँच फीट इसकी हाइट होती है और अच्छा इसमें केला लगता है। इसको आप ग्रो बैग में या गमले में भी लगाएँगे तो ये अच्छा अच्छा फल देता है। ये हाइब्रिड तो इसको हम लगाएँगे तो उस हिसाब से रखेंगे। चूँकि हमारे, हमें अभी बनाना प्लांट को ग्रो बैग में शिफ्ट करना है, इसलिए उस हिसाब से हम मिट्टी तैयार करेंगे। इसी तरह से हम वेजिटेबल पे भी कर सकते हैं, फ्लावर और फ्रूट के पौधे हैं उसके लिए भी इसी तरह से कर सकते हैं। थोड़ा मात्रा में कम ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि केले के पौधे हैं, इसके जल निकासी अच्छा होना चाहिए, इसके लिए हम इस सैंड की मात्रा जो है थोड़ा सा ज़्यादा लेंगे। इसमें कोई भी किचन वेस्ट नहीं यूज़ करेंगे, कोई भी गीला चीज़ यूज़ नहीं करेंगे, ताकि इसकी जड़ें जो ख़राब हो जाए। और इसकी जड़ें जो है बहुत ज़्यादा फैलती है, इसलिए इस हिसाब से हमें पॉट भी थोड़ा सा बड़ा लेना पड़ता है। तो देखिए ये मैंने ले लिया है, ये गार्डन सॉइल है मेरे पास, ये काफ़ी भुरभुरा है, सूखा हुआ है पूरा। तो इस तरह से सूखा हुआ गार्डन सॉइल लेना चाहिए जिसमें फंगस कीड़े मकोड़े नहीं हो। गार्डन सॉइल मैंने 40 परसेंट लिया है, क्योंकि इसको थोड़ा सा ड्रेनेज सिस्टम अच्छा बनाना है इस पौधे के लिए, इसलिए गार्डन सॉइल की मात्रा हमने कम लिया है, 40 परसेंट ही लिया है। सेकंड नंबर पे हम लेंगे vermicompost. ये मैंने vermicompost लिया है, ये मैंने घर पे तैयार किया हुआ vermicompost है, मेरे वीडियो में भी है, पुराने वीडियो में कि vermicompost किस तरह से तैयार करते हैं, उस तरह से vermicompost तैयार कीजिए। घर पे तैयार किया हुआ vermicompost बहुत अच्छा होता है, इसमें लकड़ी के बुरादा, रेत, मिट्टी ये मिला नहीं रहता है, क्योंकि हम बाज़ार से ख़रीदते हैं, रेत, मिट्टी और लकड़ी के बुरादा ये मिला हुआ रहता है, इसको आप देख भी सकते हैं। तो अपना घर पे तैयार करेंगे तो बहुत अच्छा है, या जहाँ से भी ले वो वहाँ से अच्छे vermicompost देखते हुए ले। vermicompost सारे पौधे के लिए बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र है, इससे उत्तम कोई फर्टिलाइज़र पौधे के लिए है ही नहीं। vermicompost में सारे चीज़ आपको मिल जाएगा, एनपीके के सारे गुण है, माइक्रो न्यूट्रिशंस मिल जाएगा आपको, इसमें सारे चीज़ प्राप्त हो जाता है। ग्रो बैग को फिल करने के लिए हमने नीचे कुछ लीफ लेंगे, पत्तियाँ है सूखा। कभी भी आप नीचे फिलिंग के लिए डालते हैं तो गीला चीज़ें न डालें, गीले चीज़ें से फंगस जल्दी उत्पन्न होता है और उसके जड़ को ख़राब कर देता है। अगर पानी की वाटरिंग में थोड़ा सा भी आप कम ज़्यादा कर देंगे तो फंगस बहुत जल्दी उसमें बन जाता है, इसलिए गीला ना डालते हमेशा सूखा डालें। पत्तियाँ जो भी है वो भी कलेक्ट करें। देखिए ये मैंने ये जो पत्तियाँ है ये गार्डन से कलेक्ट करके लाया था। आजकल पतझड़ के मौसम है तो हर कहीं पे भी पत्तियाँ मिल जाता है। तो आप भी इस तरह से ये मैंने बैग भर के ले आया था तो आप भी कलेक्ट करके रखिए अपने पौधे के लिए, बहुत ही अच्छा है। इससे लिप कंपोस्ट भी बना सकते हैं। फिलिंग के लिए, बैग को फिलिंग के लिए इसको डालूँगा। इसके बाद मैंने लिया है ये आपके रिवर सैंड, जो दस परसेंट लूँगा। रिवर सैंड साफ़ होना चाहिए, इसमें पत्थर कंकड़ या कांच के टुकड़े वगैरह ना हो, इसका ध्यान रखिएगा, थोड़ा देख लीजिएगा। ये है मेरे पास राइस हस्क। राइस हस्क जब भी लेते हैं तो जो मिल से निकला हुआ एकदम तुरंत होता है, वो काफ़ी हार्ड होता है, उसको डाइल्यूट होने में समय लगता है। तो आप इसको लाके कुछ दिन के लिए आप किसी भी पॉट में रख दीजिए, उसमें पानी छिड़क दीजिए या ऊपर से कुछ vermicompost डाल दीजिए, तो ये थोड़ा सा नरम हो जाता है, कंपोस्ट तैयार होने लगता है ये। और एकदम ताज़ा लेंगे तो, तो उसमें थोड़ी सी टाइम लगता है। तीसरा हम लेंगे आगे, नेक्स्ट लेंगे, ये मैंने कोकोपीट लिया है, चूँकि इस पौधे के लिए पानी निकासी की बहुत अच्छा व्यवस्था होना चाहिए। और कोकोपीट पानी के वेल ड्रेनेज के साथ साथ ये अपने पानी को स्टोर करके भी रखता है, जो आवश्यक पानी है उसको स्टोर कर देगा, तो हमें बार बार पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अभी भी जो मौसम है हमारा, कोकोपीट बहुत ही फ़ायदा करता है पौधे के लिए। और इसमें देखिए, इसमें हम फर्टिलाइज़र क्या लेंगे, ये हम इस मिट्टी के ट्रीटमेंट करने के लिए, मिट्टी ही ऐसे है जिसमें फंगस वगैरह होगा, इसमें आपके कोई फंगस लगने की बिल्कुल चांसेस नहीं है, ना कीड़े मकोड़े है ना फंगस है। तो ये मिट्टी को थोड़ा सा ट्रीटमेंट करेंगे, उसके लिए हमने क्या लिया, देखिए ये राख लिया है, ये वुडन ऐश है, और वुडन ऐश में कई चीज़ें मिलता है, इसमें कैल्शियम फास्फोरस प्रचुर मात्रा में मिलता है। तो ये एक फर्टिलाइज़र के भी काम करता है, साथ में एंटी फंगस का भी काम करता है। और ये चूँकि ये थोड़ा सा वाइट दिख रहा है, इसलिए वाइट दिख रहा है कि ये जो लकड़ी है, ये आम की लकड़ी वगैरह है जो जल्दी जलता है, और ये होटल वगैरह में ये रखते हैं, फंगिसाइड का काम करता है। इसमें हम डालेंगे, देखिए ये डालेंगे हम ट्राइकोडर्मा। मैं किसी केमिकल का यूज इसमें नहीं कर रहा हूँ, बिल्कुल केमिकल हम यूज नहीं करेंगे, क्योंकि ये हमारे घर के लिए है। जो भी फल वगैरह आएगा वो केमिकल मुक्त होना चाहिए, इसके लिए हम सारे केमिकल को अवॉइड करते हुए सारे ऑर्गेनिक चीज़ें ले रहे हैं, हम इसमें जैविक चीज़ें से बना रहे हैं। तो ट्राइकोडर्मा हम डालेंगे, ये भी फंगस का काम करता है। ये गुड फंगस अपने आप में फंगस तैयार करता है मल्टीप्लाई होके, और वो जो ख़राब फंगस है उसमें उसको नष्ट करने का काम करता है। तो उसमें मैं ट्राइकोडर्मा लूँगा। और मैं किसी तरह से साफ फंगिसाइड का भी यूज़ नहीं कर रहा हूँ। देखिए मेरे पास साफ फंगिसाइड भी रखा हुआ है, लेकिन इसमें इसमें यूज़ नहीं करूँगा। ये साफ फंगिसाइड रखा है, इसकी यूज़ बिल्कुल नहीं करूँगा। ये केमिकल है, इससे आप एक काम कर सकते हैं, जब भी आपको लगता है कि इसमें किसी तरह से फंगस वगैरह किसी पौधे में लग रहा है, तो उसमें आप थोड़ा सा एक, एक ग्राम मात्रा में पॉट में डाल के उसको स्प्रे कर सकते हैं। एंटी फंगस का अच्छा काम करता है, एंटी पेस्टिसाइड का भी काम करता है।
तो एक ग्राम मात्रा आप ले लेंगे साफ फंगिसाइड की और उसको स्प्रे करेंगे तो उससे भी कीड़े मकोड़े दूर होता है। आप चाहे तो नीम ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैंने ये नीम नीम ऑयल रखा है, इसके दो एम एल पर लीटर में इसको डाल के भी फंगस वगैरह के लिए ये बैक्टीरिया पेस्टिसाइड के रूप में काम करता है ये। तो नीम ऑयल का भी स्प्रे कर सकते हैं आप। अगर नीम ऑयल आपका कारगर नहीं हो रहा है तो उसमें आप कोई भी डिटर्जेंट मिला सकते हैं। ऑर्गेनिक रूप में अगर यूज़ करते हैं तो मठा का भी यूज़ कर सकते हैं। विनेगर आती है उसमें बेकिंग सोडा मिला के भी अगर आप स्प्रे करेंगे तब भी कीड़े मकोड़े दूर हो जाता है। नीम ऑयल तो है ही साथ में, और साफ फंगिसाइड से भी करेंगे तो भी उससे अच्छा होगा। केमिकल यूज़ करेंगे तो पौधे में, पौधे में के लिए तो ठीक है, लेकिन फल वगैरह में फूलों पे अगर ये पड़ जाता है केमिकल तो हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं रहता। इसलिए केमिकल तभी करेंगे जब बहुत ही मजबूरी हो, और अगर मजबूरी नहीं हो आप बीच बीच में खाली मात्र साबर भी कर देंगे, पौधे को अगर स्प्रे भी कर देते रहेंगे, एक पर डे कर दीजिए या एक दिन छोड़ के करेंगे तब भी आपके जो फंगस वगैरह है वो निकल जाता है। इस तरह से आप कोई भी स्प्रे ले लीजिए और अच्छे पत्तों को उसमें अच्छे स्प्रे कर देंगे तब भी फंगस लगता नहीं है। तो पर डे कर दीजिए, एक दो दिन छोड़ के कर दीजिए, जब भी आपको टाइम मिले तो उसको कर दीजिएगा, तो उससे भी फंगस नहीं लगता है। जो फ्लावर प्लांट है, रोज़ वगैरह है, तो उसको तो पर डे आपको नहलाना चाहिए, पानी से अच्छे स्प्रे कर देना चाहिए, तो उसमें पौधे अच्छा रहता है। तो ये, ये सारे चीज़ें ले लिया है, इसमें हम थोड़ा सा मिलाएंगे। देखिए ये मैं बोन मिल मिलाऊंगा थोड़ा सा, इसमें 50 ग्राम करीब बोन मिल मिला दूंगा, पॉट जो बड़ा है इसलिए। और ये ट्राइकोडर्मा जो है आप 10 ग्राम मिला दीजिए, पर्याप्त है। और इसको अच्छे से मिलाना चाहिए मिट्टी के साथ। साथ में यूज़ करूंगा मैं थोड़ा सा सीवीड, 10 से लेके 30-40 ग्राम भी यूज़ करेंगे तो उसमें कोई परेशानी नहीं है। और इसमें यूज़ करेंगे हम थोड़ा सा नीम की खली। देखिए ये नीम की खली है, ये नीम खली यूज़ करेंगे। और जितने मात्रा में आप नीम खली लेते हैं उतने मात्रा में हम बोन मिल ले सकते हैं, क्योंकि पॉट बड़ा है तो आप इसमें 20 ग्राम से लेके 50 ग्राम के बीच में नीम खली डाल सकते हैं। इसमें मैं डालूंगा थोड़ा सा एप्सम साल्ट, जो रूट को अच्छा मजबूती प्रदान करता है। साथ में ये फंगी साइड के भी काम करता है। अगर एप्सम साल्ट से आप स्प्रे भी करते हैं पौधे को तब भी फंगस बैक्टीरिया से थोड़ा दूर होता है वो। एप्सम साल्ट जो पीले पत्तियां हो जाता है पौधे को, वो पौधे में उसको पीली पत्ती को भी हटाने का काम करता है। एप्सम साल्ट डालेंगे तो रूट और पत्तियां ये दोनों अच्छा मजबूत होता है। साथ में मैं यूज़ करूँगा थोड़ा सा इसमें ह्यूमिक एसिड। इसमें ह्यूमिक एसिड और फुल्विक एसिड दोनों है, क्योंकि ये पाउडर रूप में है। अगर आपको लिक्विड रूप में मिलता है तो वो सबसे बेहतर रहता है। ह्यूमिक एसिड और सीवीड ये दोनों चीज़ अगर आपको लिक्विड में मिलता है तो वो 100% वो उसकी बेनिफिट ज़्यादा होता है ड्राई के। तो मैं थोड़ा सा ह्यूमिक एसिड लूँगा। ये जो जड़ें हैं इसको अच्छा पोषण देता है। ह्यूमिक एसिड जो है ये रूट हार्मोन्स का काम करता है, जड़, जड़ों को मजबूत करता है, इसमें फंगस लगने नहीं देता है। और जब जड़ मजबूत होता है तो पौधे के तना मजबूत होता है, तना मजबूत होता है तो फ्लावर भी अच्छा आता है और साथ में जो फ्रूट है वो भी अच्छा आता है। तो आप बिल्कुल ह्यूमिक एसिड यूज़ कीजिए इसको जड़ जड़ के लिए, जहाँ जड़ है उसके आसपास इसको ह्यूमिक एसिड डाल देंगे तो आपके जड़ जो है वो मजबूत होगा और उसको टॉनिक मिलेगा। ये जड़ के लिए बूस्टर का काम करता है, पौधे के जो जड़ है उसके लिए हार्मोन्स का काम करता है ह्यूमिक एसिड, फुल्विक एसिड। और इसमें हम थोड़ा सा पोटास डालेंगे, ये पोटास हल्के मात्रा में डालेंगे, इससे तना मजबूत होता है। साथ ही में जब फ्लावर आती है तब आप पोटास का यूज़ करेंगे तो फूल और फल जो है वो ज़्यादा मात्रा में आती है। तो हम हल्का सा पोटास इसमें यूज़ करेंगे एप्सम साल्ट के लिए। ये हमने सारे चीज़ें तैयार कर लिया है। पहले हम इसको भर लेते हैं, उसके बाद सारे चीज़ों को मिक्स कर देंगे। यहाँ पे नीचे रख के मिक्स करेंगे। पत्तियाँ है इससे फिल कर देते हैं। मैंने ये ग्रो बैग को 50% जो है आधे ये सूखा हुआ पत्ती डाल के इसको फिल कर दिया है। ये धीरे धीरे ये डाइल्यूट होता जाएगा और आगे जाके ये अच्छा फर्टिलाइज़र तैयार होगा। इसमें सूखा होने की वजह से इसमें किसी तरह से हमें नुकसान नहीं है, इसमें कोई फंगस बैक्टीरिया नहीं है, बहुत सूखा हुआ है ये। देखिए सभी का एक ये रहता है, शिकायत रहता है कि मेरा वीडियो जो है जो लंबा हो जाता है। मेरे कई फ्रेंड ने ये किया है कि बहुत लंबा वीडियो हो जाता है। कितना भी कोशिश करता हूँ लेकिन सारे चीज़ें बताने में और सारे चीज़ें इकट्ठा करके उसको तैयारी करने में थोड़ा सा समय ज़रूर लग जाता है। तो उसके लिए मैं आप लोगों को सॉरी बोलना चाहूँगा। अब हम इसमें ये नीचे ही तैयार कर लेते हैं कि ताकि ये इसमें ग्रो बैग में ज़्यादा ये करना है, अच्छा मिलाना है। इसके लिए हमें मिट्टी को नीचे ही रख करना पड़ेगा। देखिए ये इसमें पहले से राइस हस्क मिला हुआ है। ये मैंने मिट्टी को एक जगह कर लिया है। इसमें बारी बारी से सारे चीज़ इसमें डाल देते हैं। इसमें डाल दूंगा मैं थोड़ा सा मात्रा ज़्यादा लूँगा, क्योंकि जो जो पौधे हम ये लगा रहे हैं उसको देखना पड़ेगा कि उसमें रेत की मात्रा कितना लेना है। तो इसमें थोड़ा सा मैं रेत बढ़ा दे रहा हूँ क्योंकि ये केले केला है और इसमें थोड़ा सा रेत की मात्रा अच्छा रहे तो वो बेल्डन बनी रहेगी। इसमें हम मिला देते राइस हस्क, दस परसेंट राइस हस्क मिला रहे, ये भी अच्छा बेल्डन काम करे। थोड़ा सा इसमें मिला देते हैं क्योंकि ये हमने राइस हस्क और सैंड मिला दिया है, इसलिए ये कोकोपीट उसके थोड़ा सा अगर कम भी मिल जाए तो कोई नुकसान नहीं है, थोड़ा कम मात्रा में, चूँकि ये पानी को अच्छा होल्ड करके रखता है। और जब भी आप कोकोपीट तैयार करें, जो कोकोपीट यूज़ जब करते हैं तो उसको अच्छे से धो लीजिए कीजिए, पाँच छः बार पानी से धोना पड़ता है, तब जाके इसमें जो साल्ट की मात्रा होती है वो कम होता है और नमक उसमें निकल जाता है, पाँच छः बार धोना पड़ता है। और ये जो है हम जब भी इसको लाते हैं और जो बनाते हैं, जो केक साइज़ में मिलता है हमें कोकोपीट, और उसको दस गुना वो बढ़ जाता है। अगर एक के जी का कोकोपीट का वो लाएँगे और उसमें पा, पानी डालेंगे तो दस के जी का जो बैग है वो फुल हो जाता है एक के जी में। अगर आप पाँच के जी लाएँगे तो पचास के जी का जो बैग है उस वो पूरा फुल हो जाता है कोकोपीट से। और इसको पाँच छः बार धोने से पूरी जो अच्छी तरह से उसकी जो नमक की मात्रा है वो निकल। इसमें हम अब डाल देते हैं बर्मी कम vermicompost हम इसमें तीस परसेंट यूज़ करें, बहुत ज़रूरी है वो vermicompost. या आपके पास अगर पुराने गोबर की खाद हो तो उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम यूज़ करेंगे चालीस से पचास ग्राम करीब वुडन ऐश डाल देंगे। वुडन ऐश से जो फंगस वगैरह है, बैक्टीरिया वगैरह है, वो ख़त्म हो जाएगा। साथ ही इसमें फास्फोरस और कैल्शियम की मात्रा काफ़ी रहता है, जो पौधे को फर्टिलाइज़र का काम करता है। तो आप इस तरह से ये होटल वगैरह से मिल जाता है, या चाय वाय की दुकान में जहाँ पे लकड़ी से काम करते हैं वहाँ से आप मांगेंगे तो वो दे देता है, वो ऐसे ही फेंक देते। इसमें डाल देंगे थोड़ा ट्राइकोडर्मा, क्योंकि हम केमिकल वाले फर्टिलाइजर वो यूज़ नहीं कर, केमिकल के फंगिसाइड हम इसमें ट्राइकोडर्मा यूज़ करेंगे। अब इसमें 10 से 20 ग्राम डाल, और ट्राइकोडर्मा डालने के बाद उसको मिट्टी के साथ अच्छे अच्छे से मिलाना पड़ता है। मिट्टी अगर चाहे तो थोड़ा सा पानी डाल के भी उसको मिलाएंगे तो ये अच्छा इसमें जैविक एक बैक्टीरिया तैयार होता है, जो जो ख़राब बैक्टीरिया है उसको ख़त्म करने में काम करता है। तो ट्राइकोडर्मा आप बिल्कुल डालिए। और इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा, बहुत कम मात्रा में डाल देंगे, पोटास डाल देंगे इसमें। ये तने को मजबूती देता है। और चूँकि बड़ा ग्रो बैग है तो हम इसको जल्दी शिफ्ट नहीं करेंगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो थोड़ा सा हमने पोटास यूज़ किए है। इसमें मिला देंगे हम थोड़ा सा बोन मील। आप चाहे तो 50 ग्राम बोन मील इसमें मिला सकते हैं पॉट के हिसाब से। ज़्यादा भी हो जाए तो बोन मील में कोई परेशानी नहीं। इसमें कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस का ही चीज़ें मिलता है। बोन मील के बाद हम थोड़ा सा मिला देंगे इसमें नीम खली ज़रूर मिला देंगे। इसमें हमने राख मिला दिया है, फिर भी हम थोड़ा सा नीम खली मिला देंगे। नीम खली एनपीके के काम करता है। इसमें नाइट्रोजन की मात्रा, फास्फोरस, पोटेशियम की मात्रा इसमें काफ़ी है इसमें। और इसमें साथ ही ये फंगस को रोकने का भी काम करता है। तो, तो हमने थोड़ा सा मिला दिया है नीम की खली। और उसके बाद हम मिला देंगे थोड़ा सा एप्सम एप्सम साल्ट जो है ये जड़ों के साथ साथ जो पत्तियाँ पीला हो जाता है पत्तियाँ, उसको भी रोकने का काम करता है। तो हम थोड़ी मात्रा में इसमें एप्सम साल्ट मिला रहे हैं और साथ ही हम मिलाएँगे थोड़ी सी फुल्विक एसिड या ह्यूमिक एसिड। ये मेरे पास जो है इसमें ह्यूमिक एसिड और फुल्विक एसिड दोनों है जो ब्लैक कलर में आती है। आप इसको भी ज़रूर रखिएगा। ये जड़ को जो उसमें जड़ के विकास में मदद करता है, साथ में जड़ को एक बूस्टर डोज दे, रूट हार्मोन्स का काम करता है। रूट, roots को जो मजबूत बनाता है, जिससे पौधे का तना और फूल पत्तियाँ जो है वो सर्वाइव कर। तो ये सारे चीज़ हमने मिला लिया है। इसको मैं अच्छे तरह से मिला लेता हूँ सारे चीज़ों को, फिर आपके साथ आगे इसकी जो प्रक्रिया है उसको मैं आपके साथ शेयर करूँगा। ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र मिलाना था वो सारे चीज़ मिला दिया है। मैं उसको अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ, फिर आगे की इसमें आपके साथ शेयर कर। कोई भी पौधा उसको सत्रह तरह के न्यूट्रिशंस की आवश्यकता होती है, तो हमने कोशिश किया कि सारे चीज़ इसमें मिल जाए, तो हमने सारे फर्टिलाइज़र जो है इसमें डाल दिए हैं और इसको अच्छे से अच्छे से हम मिलाएंगे ताकि जो फर्टिलाइज़र या जो ये हमने मेडिसिन डाले हैं ये अच्छे से, तो आप इसको दो तीन बार इसको मिलाएंगे तब जाके ये अच्छे से मिल। ये हमने अच्छे तरह से इसको मिला दिया है, हमारी मिट्टी अच्छे से तैयार हो चुकी है। अब मैं इस, इस सारे मिट्टी को इसमें उसमें फिलअप कर देते, फिर उसके पौधे को रोपने के बाद थोड़ा सा और केयर करना पड़ेगा इसको, उसके, उसके बारे में हम उसको चर्चा करेंगे। तो मैं थोड़ा सा इसको सारी चीज़ें इसमें भर देता। कोई एक फर्टिलाइज़र पूरे पौधे के विकास के लिए पर्याप्त नहीं होता है। कुछ लोग, कुछ लोग बनाना पिल्स के लिक्विड फर्टिलाइज़र या बनाना पिल्स डाल के पूरे सारे फर्टिलाइज़र दे दे देते हैं, तो ये ऐसा नहीं हो पाता है। इसको हर तरह से फर्टिलाइज़र देना पड़ता है पौधे को, और या बनाना पिल्स हो या ऑनियन पिल्स हो, मात्र एक डालने से या खाली फिटकरी डालने से वो उस सारे पोषक तत्व तो पौधे को मिलता नहीं है। और इस तरह से थोड़ा सा दबा दी, इसलिए सारे पोषक तत्व मिले ताकि हमारा जो पौधे की ग्रोथ हो वो अच्छा हो और उसमें फ्रूटिंग फ्लावर अच्छा हो। इसके लिए सारे तरह के कोशिश करना चाहिए कि हम उसमें सारे माइक्रो न्यूट्रिशंस भी मिल जाए और जो भी खनिज पदार्थ है, एन पी के की, की जो मात्रा है वो सारे चीज़ें उसको मिल जाए, नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम, ये सारे पौधे को मिलना चाहिए। जब तक ये नहीं मिलेगा तब खाली एक एक चीज़ डालने से पौधे की ग्रोथ नहीं हो, खाली एकमात्र चीज़ जो विकास कर देगा ऐसा नहीं हो पाता है। तो हमें उस हिसाब से इसमें डालना पड़ता है, जो भी फर्टिलाइज़र डालने यूज़ करना पड़ता है वो सारे पोषक तत्व को देखते हुए उसको तैयार करना पड़ता है। इसके बाद भी पौधे को और बीच बीच में भी हमें फर्टिलाइज़र देना पड़ता है। जैसे देखिए, जब हम ये रिपोर्ट करेंगे तो एक महीने तक के इसमें कोई भी फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं करेंगे। एक महीने के बाद हम इसमें नेक्स्ट फर्टिलाइज़र यूज़ करेंगे। वो भी मैं वीडियो आपके साथ शेयर करूँगा कि एक महीने के बाद कौन कौन से फर्टिलाइज़र इसको देना चाहिए, उसकी अपडेट भी मैं आपसे शेयर करूँगा। ये काफ़ी मात्रा में हो। ये मैंने पॉलीथीन को काट के इसको निकाल लिया है। ये देखिए कितने अच्छा रूट इसके निकल गया है। और ये रूट जो है ये पॉलीथीन के अंदर ही ये फैल रहा है, ये बढ़ नहीं पा रहा है। इसको जल्दी रिपोर्ट करना अच्छा था। हमने इसको निकाल लिया। कुछ लोग इसकी मिट्टी को निकाल देते हैं, क्योंकि अभी समर के सीज़न है तो हम इसकी मिट्टी को नहीं निकालेंगे और हटाएँगे नहीं, उसको जैसे ऐसी स्थिति में रहने देंगे और बाद में धीरे धीरे इसको थोड़ा सा जब भी हम इसको गुड़ाई करेंगे तो वो मिट्टी धीरे धीरे हट जाएगी। और अभी हटाने जाएँगे तो ये गर्मी में सरवाइव करना मुश्किल है। विंटर में आप भले कर लीजिए, जब भी विंटर में आप इसको रिपोर्ट करते हैं तो ये पुरानी मिट्टी हटा सकते हैं और गर्मी में ना हटाए तो बेहतर होगी। हमने इसको पूरे सॉइल जो हमने तैयार किया था इससे पूरा फिलअप कर दिया। देखिए इसकी जो लेवल है, जो पुराने इसमें पॉली बैग में रखा था उसी लेवल तक के मिट्टी डालना चाहिए, उससे ज़्यादा ऊपर नहीं करना चाहिए। जब भी आप इस तरह से रिपोर्ट कोई भी प्लांट करे तो देख लीजिएगा कि पुराने मिट्टी किस लेवल तक के था, उसी लेवल तक के उसको भरना चाहिए, उससे ज़्यादा या कम नहीं करना चाहिए। अब इसको अच्छे से, क्योंकि ये समर सीजन है, मिट्टी भी सूखा है, और इसको बेहतरीन अच्छे से पूरे पानी कर दीजिए कि ताकि नीचे से वो निकलने लग जाए। और उसके बाद आप इसको दो तीन दिन के लिए सेमी शेड में कहीं रख दीजिए। उसके बाद आप चाहे तो पर्याप्त सनलाइट में उसको रख सकते। तो ये था आज मेरा वीडियो। अगर अब लंबा हो गया तो आप स्किप करके देख सकते हैं इसको, और अच्छा लगा तो आप कमेंट ज़रूर कीजिए। कोई इसमें कोई मिस्टेक भी लगता है आपको या कोई जानकारी भी चाहिए होगा तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं बिल्कुल आपके उसमें जवाब दूंगा। ये ये भर दिया है, देखिए नीचे से वाटर निकलने लगा है। तो धन्यवाद आज का यहाँ तक के वीडियो में साथ बने रहने के लिए।